इनके एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है हम दिखाते हैं सरकारी विभाग की लेटस्ट खबरे वा आदेश हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकॉन को कर ले सलेक्ट ताकि सबसे पहले हमारी जानकारी का नोटिफिकेशन आप तक पहु समस्त करमचारी बड़ा अपडेट जाने क्योंकि हाल ही में मिली जानकारी मिली है कि डी ये बढ़ने की बजाए जीरो जीरो होने वाला है पर करमचारीों को इससे दरने की जरूरत नहीं है क्योंकि शून्य हो जाने के बाद भी करमचारीों की सैलरी इस हिसाब से बढ़ेगी ऐसी खबरे सामने आ रही थी कि जनवरी 2024 में केंद्रिय करमचारियों का महनगाई भत्ता बढ़ा कर 50 फीसदी हो जाएगा केंद्रिय करमचारियों के लिए हर साल दो बार महनगाई भत्ते में इजाफा होता है लेकिन ये एजाफा कितना होगा ये महनगाई के क्रम पर निर्भर करता है महनगाई के अनुपात में केंद्रिय करमचारियों Central Employees को मिलने वाले भत्ते में एजाफा होना तै है कैर करमचारियों के लिए महनगाई भत्ता आने वाले वक्त में खुशखबरी लेकर आ रहा है उनका महनगाई भत्ता पचास फीसदी होने जा रहा है आएए जानते हैं कैसे शून्य यानि शून्य हो जाएगा महनगाई भत्ता महनगाई भत्ता का एक नियम है सरकार ने साल 2016 में जब सात्वा वेतन आयोग अनुसार जो पैसा भत्ते के रूप में करमचारियों को मिल रहा होगा उसे बेसिक सेलरी, बेसिक सेलरी यानि न्यूनतम सेलरी में जोड़ दिया जाएगा मान लीजिए किसी करमचारी की बेसिक सेलरी, बेसिक सेलरी 18,000 रुपे है तो उसे 50 फीसदी DA का 9,000 रुपे मिलेगा लेकिन 50 फीसदी DA होने पर इसे बेसिक सेलरी में जोड़ कर फिर से महनगाई भत्ता शून्य कर दिया जाएगा मतलब बेसिक सेलरी का रिविजन होकर 27,000 रुपे हो जाएगी हाला कि इसके लिए सरकार को फिटमेंट में भी बदलाव करना पड़ सकता है क्यों शून्य किया जाएगा महनगाई भत्ता जब भी नया वेतनमान लागू किया जाता है करमचारियों को मिलने वाले DA को मूल वेतन में जोड़ दिया जाता है जानकारों का कहना है कि यूं तो नयम करमचारियों को मिलने वाले शत प्रतिशत DA को मूल वेतन में जोड़ना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं हो पाता वित्तिय स्थिति आड़े आती है हाला कि साल 2016 में ऐसा किया गया उससे पहले साल 2006 में जब छटा वेतन मान आया तो उस समय पांच में वेतन मान में दिसंबर तक 187 प्रतिशत DA मिल रहा था पूरा DA मूल वेतन में मर्ज दिया गया था इसलिए छटे वेतन मान का गुनाख 1.87 था तब नया वेतन बैंड और नया ग्रेड वेतन भी बनाया गया था लेकिन इसे देने में 3 साल लग थे शन्यू होगा डा तो बढ़ेगा हेच आरे हाउस रेंट अलाउंस में भी अगला रिविजन 3 प्रतिशत का होगा अधिक्तम मौझूदा दर 27 पीसदी से बढ़कर एच आरे 30 पीसदी हो जाएगा लेकिन ये तभी होगा जब महंगाई भत्ता डियरनेस अलाउंस रिवाइस 50 प्रतिशत के पार हो जाएगा वितव विभाग के मेमोरेडिम के मुताबिक D.A. के 50 पीसदी क्रॉस होने पर H.R.A. 30%, 20% और 10 प्रतिशत हो जाएगा हाउस रेंट अलाउंस H.R.A. की केटेगरी X, Y और Z क्लास शहरों के हिसाब से है जो केंद्रिय कर्मचारी X केटेगरी में आते हैं उन्हें 27 पीसदी H.R.A. मिल रहा है जो 50 प्रतिशत दहोने पर 30 प्रतिशत हो जाएगा वहीं, Y क्लास वालों के लिए यह 18 पीसदी से बढ़कर 20 पीसदी हो जाएगा Z क्लास वालों के लिए 9 पीसदी से बढ़कर 10 पीसदी हो जाएगा